आप सभी को मेरो channel Anjali kitchen and cook Marwadi में बहुत बहुत स्वागत है। तो देखो, मैं आज बना के लेकर आई हूँ पंजाबी बड़ी की सब्जी। बहुत ही टेस्टी लगा है। इसमें आप रोटी, चावल किसी भी चीज़ के साथ खा सका है। बस एक सब्जी ले लो और कोई चीज़ की ज़रूरत को नहीं पड़ा। तो चलो इसमें बनावा हाँ, उससे पहले थे मेरे चैनल ने सब्सक्राइब कर लो। पंजाबी बड़ी बनाने के लिए देखो अठा मैं एक बड़ी की पैकेट ली हुई हूँ और इसमें से आप इसमें सबसे पहले कट करेंगा और बड़ी निकालेंगा। तो सिर्फ आधी ही बड़ी आप यूज़ करेंगा, क्योंकि बड़ी में एक खासियत है कि जब यह सीज जावा तो फूल का बहुत ज़्यादा हो जावा, इसलिए बस इतनी सी ही बड़ी आपा लूँगा और फिर इसमें आपा सिजाऊँगा। तो देखो मैं ऐसा बड़ी निकाल ली, मैं सामने से दिखाऊँ। पंजाबी बड़ी बहुत मसालेदार हुआ, चटपटी हुआ है, इसमें खुद ब खुद बहुत मसाला रहा है। तो इस तरह से देखो आप इसमें तोड़ लूँगा, क्योंकि जब ये सीजेगी तो फूल का बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी हो जाओगी। तो देखो अठा मैं तीन आलू ले ली हूँ, कच्चा आलू है, इसमें आप इस तरह से काट लूँगा। तो इसे देखो मैं सारा आलू ना काट ली हूँ। अब गैस के पास आ जाऊँगा और मैं एक पैन ले ली हूँ, इसमें डाल दी हूँ सरसों तेल। तो दो चम्मच सरसों तेल डाली हूँ और ये जो बड़ी है इसमें आप अच्छी से ऐसा लाल लाल कर कर सेक लूँगा, अच्छी से लाल लाल फ्राई करूँगा। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आवा है। बड़ी को कच्चोपन ख़त्म करना बहुत ज़रूरी रहा है, इसमें इस तरह से फ्राई कर लेना चाहिए, जिससे सब्जी बहुत ही अच्छी लगा खाने में। तो देखो सामने से इस तरह से अपना फ्राई कर लेना, इतनी फ्राई काफ़ी है। अब आ गई हूँ मैं अच्छा कुकर ले ली हूँ। अब कुकर में आप डाल दूंगा चार चम्मच तेल, एक चम्मच जीरा, इसमें आप फ्राई करेंगा। हींग डाल दूंगा वन बाई फोर चम्मच और इस तरह से कर लूँगा। अब आप डालेंगा प्याज। तो अठा मैं कद्दूकस की प्याज डाल रही हूँ, एक प्याज ली थी, एक प्याज ना कद्दूकस कर ली थी और इस तरह से आप इतना ब्राउन होने तक फ्राई कर लूँगा। तो देखो अपना प्याज फ्राई हो चुका है। अठा मैं डाल रही हूँ कद्दूकस किया हुआ अदरक और इसमें भी आप अच्छी से फ्राई कर लूँगा। थे चाहो तो अठा लहसुन भी डाल सको एक चम्मच। और अठे से मैं डाल दी हूँ टमाटर। तो पीसी हुई टमाटर है, एक टमाटर ली थी जिसने मैं पीस ली थी ग्राइंडर जार में डालकर और इस तरह से आप इसमें डाल दूँगा। दो हरी मिर्च डालूंगा और इसमें भी अच्छी से फ्राई कर लूँगा। तो देखो अच्छी से सब फ्राई हो चुकी है। अब डालेंगे अपन मसाला। तो डाल दी एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर और हाफ चम्मच डालेंगा लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आओगो। हरी मिर्च डाला हाँ तो झाल भी आ जाओगो, तो दोनों ही काम करेगी अच्छी सा। अब डाल दूंगा कटा हुआ आलू और इसमें भी अच्छी से अपन फ्राई करेंगा। तो लाल होना तक इतना फ्राई कर लेंगा और अच्छी से सारा मसाला मैं मिला लूँगा और लाल जब तक हो जाएगा अपना आलू अच्छी से क्रिस्पी हो जाएगा तब तक इसमें फ्राई करेंगे। तो देखो अपना आलू बहुत अच्छी से फ्राई हो चुका है। अब आप जो बड़ी फ्राई किया था वह बड़ी डाल देंगे इसमें। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आने वाला, आलू भी बहुत अच्छी से फ्राई हो चुकी है, बड़ी भी अपनी फ्राई हो चुकी है, सारा मसाला अच्छी से मिल चुका है। अब अठा डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक आप थे अपना टेस्ट के अनुसार कम बेसी कर सको हो और इस तरह से अच्छे से चला लूँगा। अब आप डालेंगा पानी। तो अठा मैं डेढ़ गिलास पानी डालूंगी, क्योंकि बड़ी बहुत पानी पीवा है, बहुत पानी सोखा है, इसलिए ज़रूरी है कि पानी थोड़ा ज़्यादा डालना है। अब डालेंगे वन बाई फोर चम्मच गरम मसाला, चूँकि बड़ी में भी बहुत सारा मसाला रहा इसलिए सिर्फ वन बाई फोर चम्मच ही गरम मसाला डालना है।
अब डाल दूँगा आधा नींबू ली हूँ, कोई रस में अच्छी से निकाल कर डाल दूँगी। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आने वाला बड़ी की सब्जी में। तो बहुत ही चटकदार सब्जी बनेगी, झाल है, मिर्च है, खट्टो है, बहुत ही अच्छी चटकदार सब्जी बनने वाली है, फ्लेवर वाली। तो इस तरह से अच्छी से सब मिक्स कर लूँगा। अब इसमें पर तीन से चार व्हिसल से लगाऊंगा, तीन व्हिसल्स काफ़ी है। तीन व्हिसल्स से मैं इसकी लीड न लगा दूंगी, कुकर की लीड ना, और थ्री व्हिसल्स दूंगी। तो जब तक तीन सीटी आओगी उसके बाद आप कुकर का ढक्कन ना खोलेंगे और चेक करेंगे। तो देखो थ्री तीन सीटी आ चुकी है और इस तरह से अपना बड़ी भी बहुत अच्छी से सीज चुकी है और अपना आलू भी है जो बहुत अच्छी से सीज चुका है। मैं थाना दिखाना वाली हूँ आलू भी देखो। तो अपनी पंजाबी बड़ी सीज कर रेडी है। अब आलू भी चेक कर लूँगा। देखो आलू भी बहुत अच्छी से सीज गया है। तो अपनी चटकदार मसालेदार पंजाबी बड़ी की सब्जी बनकर तैयार है। तो इसमें एक बाउल में पर सर्व करूँगा। और अगर थे मेरे चैनल में नया हो तो मेरे चैनल में सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबाना ना भूलो ताकि मेरी आगे नई रेसिपी थारा तक पहुँचे।